नमस्कार। तेलंगाना में एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है। तेलंगाना पुलिस ने हत्या के मामले में एक मुर्गे को गिरफ्तार किया है। अब पुलिस मुर्गे को अदालत में पेश करेगी। आइए जानते हैं पूरा मामला। यह घटना तेलंगाना के जगितियाल जिले का है, जहां सोमवार को येलम्मा मंदिर में मुर्गों की लड़ाई का खेल चल रहा था। इसी दौरान एक मुर्गे ने अपने 45 वर्षीय मालिक टी सतीश पर हमला कर दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। इसके बाद बताया गया है कि पुलिस ने मुर्गे को गिरफ्तार कर लिया है। यह घटना 22 फरवरी के दिन लोथुनूर गांव में तब घटित हुई जब मुर्गे की मुर्गे को अवध मुर्गा लड़ाई के लिए लाया गया। मुर्गे के पैरों में चाकू बंधा हुआ था। पैरों में चाकू बंधे होने के कारण मुर्गा झटपटाने लगा। इसी दौरान मुर्गे के पैरों में बंधी कोड़ी काटी यानी चाकू से 45 वर्षीय टी सतीश के जांघ पर ऊपर हिस्से कट गया। इसके बाद सतीश को तुरंत ही नज़दीकी अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वह सतीश को वह मृत घोषित कर दिया गया। बता दें कि तेलंगाना में मुर्गा लड़ाई पर बैन लगा हुआ है, लेकिन ये लंबा मंदिर में इसे अवैध रूप से चुपचाप आयोजित किया जा रहा था। इस मामले की जांच के बाद पुलिस उस मुर्गे को गोल्लापल्ली पुलिस थाने में ले आई, जहां उसे पुलिस कर्मचारियों की निगरानी में रखा गया है। पुलिस ने मुर्गे के लिए दाना पानी भी की व्यवस्था की है। जानकारी मिली है कि पुलिस ने मुर्गे को गिरफ्तार कर लिया है। हालांकि पुलिस ने इससे इनकार कर दिया है। गोल्लापल्ली के एसएचओ बीजीओ ने स्पष्ट किया है कि न तो मुर्गे को गिरफ्तार किया गया है, न ही डिटेन किया गया है। हालांकि पुलिस मुर्गे को कोर्ट के सामने पेश करेगी। जज के निर्देश के बाद आगे का एक्शन लिया जाएगा। तेलंगाना के जगितियाल जिले में रहने वाले 45 साल के सतीश ने अपने मुर्गे को कॉक फाइट में उतारा था, यानी मुर्गों की लड़ाई में उन्हें उतारा था। मुर्गों की इस लड़ाई में उनके दोनों पैरों में चाकू बांध दिया जाता है। इसके बाद उन्हें लड़ाया जाता है। जो भी अपने सामने वाले मुर्गे को घायल कर देता है वो जीत जाता है। सतीश के मुर्गे के पैर में बंधे चाकू से सतीश खुद ही घायल हो गया। उसके बाद में उसे अस्पताल ले जाया गया, जहाँ उसे डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। तो ये था तेलंगाना में एक रोचक हत्या का मामला, जहाँ एक मुर्गे ने अपने मालिक की हत्या कर दी और पुलिस ने उसे हत्या के जुर्म में गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस अब उसे कोर्ट के सामने पेश करेगी और आगे का एक्शन कोर्ट द्वारा लिया जाएगा। ऐसी तमाम देश दुनिया खबर देखने के लिए हमारे चैनल Namaste INDIA को सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें Namaste INDIA परिवार के साथ।